WordPress Auto Spinner, आप इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो इस वीडियो को लास्ट तक देखे समझ जाएंगे। बहुत टाइम पहले मैंने वीडियो बनाया था इसी के ऊपर और मेरे पास काफ़ी अच्छे सारे कमेंट्स आए थे। इनफैक्ट काफ़ी लोग वर्डप्रेस में इसे यूज़ भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप वर्डप्रेस में करेंगे, आप इसे Blogger के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए बस एक छोटी सी ट्रिक है, वो ट्रिक मैं अपने इस वाले वीडियो में बता चुका हूँ। आप ये वाला वीडियो देखेंगे, आप वर्डप्रेस के जितने भी प्लगइन्स हैं जिससे एसईओ होता है या फिर ऑटो स्पिनर होते हैं या फिर किसी भी तरह का ऐसा बेनिफिट मिलता है, तो फ्रेंड्स उसको आप बहुत ही ईजिली Blogger के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा ये वाला वीडियो ज़रूर देखें और इसका लिंक मैं नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एनीवेज चलते हैं मेन टॉपिक पे। WordPress Auto Spinner जो अभी लेटेस्ट उसकी अपडेट आई है 3.7.6, इसके अंदर एक छोटा सा इशू है और उसके लिए मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, तो मैंने सोचा एक छोटा सा वीडियो बना देता हूं जिससे आपकी हेल्प हो जाए। एक प्रॉब्लम कह सकते हैं, इशू कह सकते हैं, उसको कैसे फिक्स करना है आज मैं आपको वही बताऊंगा। और Blogger वाले मैं फिर बोल रहा हूँ, निराश बिल्कुल ना हो, वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये सब कैसे होगा, कैसे करना है, उसी के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। पर उससे पहले हमेशा की तरह एक बात बोलूंगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। छोटी सी चीज का आपने ध्यान रखना है, जैसे ही आपको वो चीज समझ आ जाएगी तो फ्रेंड्स आप बहुत ही इजीली WordPress Auto Spinner को यूज कर सकते हैं, वो भी लेटेस्ट वाला वर्जन 3.7.6। क्या एरर आ रहा है सबसे पहले मैं आपको वो बताता हूँ, उसके बाद उस एरर का सॉल्यूशन क्या है फिर मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी मेन वेबसाइट है technovedant डॉट कॉम, उसके अंदर मैं WordPress Auto Spinner को ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ और यहाँ पे उसका वर्जन भी शो कर रहा है 3.7.6। अगर मैं अपनी पोस्ट में जाता हूँ, अब पोस्ट में कैसे जाते हैं, ऐड न्यू पोस्ट कैसे करते हैं, ये सब आप सबको ज़रूर पता होगा। टाइटल में मैंने डेमो लिख दिया और उसके बाद आपको जिस पोस्ट को भी रीराइट करना है उसको जस्ट आपने कॉपी पेस्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं इतने एरिया को यहाँ से कॉपी करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे जाके पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम क्या आती है। यहाँ पर आप देखेंगे WordPress Auto Spinner लिखा है रीराइट द पोस्ट. जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो नीचे आप देखेंगे ये एरिया बिल्कुल ब्लैंक आता है। पहले ऐसा बिल्कुल नहीं होता था, पहले यहाँ पे पोस्ट होके रीराइट हो जाती थी। उसके अंदर अगर आपने कोई भी चेंजेस करने तो बहुत ईजिली आप कर सकते थे, नहीं तो उसको आप अपने मेन आर्टिकल के साथ रिप्लेस कर सकते थे। पर अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा। तो इस वजह से मेरे काफ़ी भाइयों को कंफ्यूजन रहती है, आप चाहे विजुअल में जाएं या टेक्स्ट में जाएं, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलने वाला। इसको आप ब्लैंक रहने दें, एक बार इसकी फर्स्ट लाइन ध्यान से देखिए, उसके बाद पेज को नीचे करा, आपने रीराइट द पोस्ट पे क्लिक करा, यहाँ पे बिल्कुल ब्लैंक आ रहा है। उसके नीचे आपको दो ऑप्शन मिल रही है, जनरेट अ न्यू पोस्ट और सेंड टू द एडिटर. इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ से आपकी जो पोस्ट है वो बिल्कुल चेंज हो चुकी है। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है या पहले वाली लाइन याद नहीं है तो मैं आपको अपने प्रीवियस पेज पे ले जाता हूँ। If you have a website और ब्लॉग, ये लाइन मैंने ऐसे ही कॉपी करी थी और आप देखेंगे if in case you have a website और अ वेब ब्लॉग।
तो इस तरह से फ्रेंड्स ये काम कर रहा है और इसके अंदर मे भी शायद कोई प्रॉब्लम होगी। एक चीज़ मैं आपको और करके दिखा देता हूँ। यहाँ से आप देखेंगे मैंने ये दो पैराग्राफ कॉपी करे और उसके बाद मैं वापस यहाँ से जाके इसको डिलीट कर दूंगा और उसके बाद मैंने यहाँ पे पेस्ट करा। अब black hat SEO is incorrectly optimised to get the website, ये लाइन याद रखना। यहाँ से पेज को नीचे करूँगा, रीराइट द पोस्ट के ऊपर मैंने क्लिक करा, फिर आप देखेंगे ये एरिया बिल्कुल ब्लैंक है, यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा। यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस मिल रही है, ओरिजिनल आर्टिकल्स, सिनोमिनस, इसको यूज़ करना चाहे कर सकते हैं, नहीं तो इसको आप इग्नोर करें। और उसके बाद आपने पेज को नीचे करना है, सेंड टू द एडिटर. जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे अब आप देखेंगे यहाँ से इसकी लैंग्वेज ही पूरी चेंज हो चुकी है। अगर कंफर्म करना है तो मैं वापस यहाँ ले जाता हूँ और आप देखेंगे यहाँ पे आ रहा है black hat SEO is incorrectly optimised to get the website ranking, और यहाँ पर आप देखेंगे ये लाइन बिल्कुल चेंज हो चुकी है। ये डेवलपर की साइट से ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, हो सकता है मेरा वीडियो वहां तक पहुंच जाए और वो देख ले। अब कुछ भाई मेरे सोच रहे होंगे इसको कहाँ से और कैसे हम परचेज करें। आपके ऊपर फ्रेंड्स डिपेंड करता है आप इसे कहाँ से खरीदना चाहते हैं। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको जीपीएल वेबसाइट के बारे में डिटेल्स में बताया था कि इसमें कितना रिस्क रहता है, इसका बेनिफिट है नहीं है, आप ओरिजिनल लेना चाहते हैं, क्रैक लेना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, वो सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर इस वीडियो में मैंने सारा डिटेल्स में बताया था। आपके ऊपर डिपेंड करता है आपने कहाँ से लेना है, पर मैं आपको ट्रस्टेड वेबसाइट ही बताऊंगा। अगर आप लेना चाहे तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और यहाँ से सिर्फ यही नहीं, अगर आप इसके होम पे जाएंगे, मेन पेज में जाएंगे तो सारे अपडेटेड वर्जन आपको यहाँ पे मिलेंगे, टाइम टू टाइम ये अपडेट होते रहते हैं। बाकी डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आपने कहाँ से परचेज करना है। ओरिजिनल आप इसके डेवलपर से भी परचेज कर सकते हैं, थोड़ा कम प्राइस में लेना चाहे तो आप जीपीएल वर्जन पे भी जा सकते हैं। बाकी डिसीजन लेना आपका काम है। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।